बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं Sports One Special जो कि psl 7 के लिए हमने सजाया है। हमारा आज का ये चौथा प्रोग्राम है और ये हम जारी रखेंगे इंशाअल्लाह ताला 27 फरवरी तक नॉन स्टॉप, बिल्कुल डेली रात 11 बजे मैं और मेरे एक्सपर्ट Shoaib Mohammad साहब आपके सामने हाजिर होते रहेंगे। तो आप बने रहिए, क्योंकि इस प्रोग्राम में ख़ास बात यह है, मैच एनालिसिस तो होता है लेकिन कुछ प्रेडिक्शंस भी ऐसी होती हैं जो कि जो कि मतलब मैच रिलेटेड हैं और जो कि बिल्कुल जस्ट हैं। ऐसा नहीं है कि एक ने फाल निकाल लिया और उसने बता दिया, ऐसा नहीं है। He is an expert of cricket, so he does predictions cricketing wise. तो आज दो मुकाबले हुए, कराची किंग्स और क्वेटा ग्लैडिएटर का मुकाबला क्वेटा ग्लैडिएटर ने जीत लिया, बासानी जीता आठ विकेटों से और 25 गेंदें बाकी थीं। नसीम शाह की शानदार बॉलिंग, पांच खिलाड़ी आउट किए और ये क्वेटा ग्लैडिएटर के पहले खिलाड़ी बने हैं जिन्होंने psl में पांच खिलाड़ी आउट किए हैं एक इनिंग में। ये क्वेटा ग्लैडिएटर को भी ये अब एजाज़ हो गया, बाकी तमाम टीम ये कर चुकी हैं। तो नसीम शाह की बॉलिंग और उसके अलावा बैटिंग एहसान एहसान अली ने बैटिंग भी की थी। एहसान अली ने मुसलसल 50 स्कोर की और ये मुकाबला जीता। क्वेटा ग्लैडिएटर ने अपना अकाउंट खोला और कराची किंग्स को दूसरे मैच में नाकामी हुई। और इससे पहले जो मुकाबला हुआ था वो मुल्तान सुल्तान ने जीता लाहौर कलंदर्स के ख़िलाफ़। लाहौर कलंदर्स ने 206 रन बनाए और उसको डिफेंड नहीं कर सकी, 209 रन बना लिए और पाँच विकेटें खोकर हासिल किया ये टारगेट। कल के मुकाबले भी बड़े मुकाबले हैं, कराची लाहौर का मुकाबला होगा और पेशावर और इस्लामाबाद की टीम खेलेंगी। एक ये बात और दूसरी एक अहम बात जो मैं करना चाह रहा हूँ वो ये है कि 12 साल से कम उम्र के बच्चे अलाउड नहीं हैं स्टेडियम में। ये पीसीबी भी कई दफ़ा कह चुका है, लेकिन पीसीबी का मौक़िफ़ भी हमने आज लिया और पीसीबी कुछ अवाम भी नाराज़ थी वहाँ, उनका भी मौक़िफ़ लिया। पीसीबी के उस्मान वाला साहब को आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, GM operations Pakistan super league हैं। उन्होंने ये कहा कि ये दुख की बात है, लेकिन एनसीओसी ने जो ये फ़ैसला किया था ये हमारी टिकटों की सेल से पहले के बाद किया था। टिकटों की सेल पहले हो गई थी तो बच्चों को अलाउड था उस वक्त और इसी कन्फ्यूजन में लोग आ रहे हैं। लेकिन ये वाज़ेह तौर पर पीसीबी ने कह दिया है कि 12 साल से कम उम्र बच्चे are not allowed because of the directions given by the NCOC। तो ये चीज़ अब क्लियर हो जानी चाहिए। Shoaib Mohammad साहब अस्सलाम वालेकुम, आपको खुशामदीद कहता हूँ।
वालेकुम सलाम आसिफ भाई।
कैसे हैं? मैच से पहले आपने बड़ी प्रेडिक्शन की थी कराची और क्वेटा के मैच के हवाले से आपने प्रेडिक्शन की थी एक, वो मेरे पास रिकॉर्डेड है, मैंने रिकॉर्ड किया था, आपको मैं चला दूंगा किसी वक्त में।
अच्छा, नहीं, बात यह है कि बहुत अच्छा मैच हुआ पहला और उसके अंदर फ़खर ज़मान और उन लोगों ने एक अच्छा टोटल टारगेट दिया और मुल्तान की टीम बहुत अच्छा आउटस्टैंडिंग डिस्प्ले उन्होंने बैट्समैनशिप का किया। और तो लोग ओवरऑल व्यू ये था लोगों का और तमाम एक्सपर्ट्स का भी कि ये मैच 200, 215 या 225 ऐसा जाएगा। तो मैंने उसी वक्त एक रिकॉर्डिंग एक छोटी सी की। एक मेरा अंदाज़ा था कि वो इसलिए कि वो दिन का मैच था, धूप लगी हुई विकेट थी और और दिन और शाम के मैच में थोड़ा बहुत फ़र्क होता है। और on top of that major फ़र्क ये होता है कि एक टीम जो एक मोमेंटम के साथ क्लिक कर गई, पहले उन्होंने 207 रन का टारगेट दिया और फिर दूसरी टीम भी उसी तरह उस, उसी गोइंग विद द फ्लो उसी पैटर्न के ऊपर खेलते हुए नज़र आए और वो eventually they won the game. लेकिन ये कि दूसरी टीम पिछले मैच को देखते हुए मेरा अंदाज़ा ये था कि वो जाएंगे उसी तरह के एज इफ 200 का शॉट जाते ही खेलेंगे और 200 रन हो जाएंगे।
ये दूसरे मैच की बात करें, दूसरे मैच की बात, हाँ।
क्रिकेट में ऐसा, हाँ ये दूसरे मैच की बात कर रहा हूँ। तो वो उस टाइम के ऊपर before the start of the game मेरा ये अंदाज़ा था कि जब लोगों ने ज़्यादातर कहना शुरू किया 200 रन के करीब आ जाएंगे या ऐसे कोई बात, तो उस वक्त फिर एक ये रिकॉर्डिंग हुई थी और उसका रीज़न यही था कि आपको नया मैच नए तरीके से स्टार्ट करना है, लेके चलना है।
चलें, मैं आपको रिकॉर्डिंग भी सुनवा दूंगा शोएब भाई, मुझे बता दिया गया है रिकॉर्डिंग रेडी है, अब आप देख लें, आप कायम है अपनी बात पे, तो फिर हम जब तक जब तक थोड़ा सा मैच को डिस्कस कर लें।
अच्छा, बस ऐसे जा
रिजवान और हमारे जो शान मसूद बड़ी अच्छी बैटिंग की, लेकिन फ़खर ज़मान ने उससे पहले बैटिंग की।
हम्म
मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि लाहौर कलंदर्स के पास वर्ल्ड क्लास बॉलर्स हैं टी ट्वेंटी के, उनके पास हार उनके पास हारिस रऊफ़ है, शाहीन शाह अफरीदी है, उसके अलावा समित पटेल हैं और भी बॉलर्स हैं, उसके बावजूद ये इतने रन पड़े इनको।
हम्म देखिए मे, मेजर जो जो बॉलर जो थे उनकी टीम के अंदर, वो जो जो आपने अभी नाम लिए,
हारिस रऊफ़, शाहीन शाह अफरीदी,
जी हाँ, शाहीन शाह अफरीदी और समित पटेल भी अच्छे ज़रूर थे, लेकिन ये कि शाहीन शाह अफरीदी सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट कैंडिडेट थे, उन्होंने रीजनेबली अच्छी बॉलिंग तो की। सेकंड लास्ट ओवर जो उन्होंने उनका लास्ट ओवर था और मैच का सेकंड लास्ट ओवर था, बहुत आउटस्टैंडिंग किया, लेकिन फिर भी उनको चार ओवर में चालीस रन पड़े।
वो बहुत अच्छा था, वो बहुत अच्छा हाँ, तीन आउट किए उन्होंने।
जी हाँ, तो वो बात यह है कि उनका सपोर्ट जो, जो दूसरा जो बॉलिंग स्ट्रिंग थी वो इतना कोई सक्सेसफुल नहीं हो सके और वहाँ उनको मेजर डेंट पड़ा आ, उनकी टीम को, और जिसमें रन फ्लो जो है सामने, जिस तरह रिजवान और शान मसूद ने टीम को लेके चले, which was an outstanding display of.
Shan Masood की इनिंग्स के बारे में कुछ कहिए। शान मसूद
उसका मैं बताता हूँ आपको। बिल्कुल आप आप बोलेंगे कि शान मसूद बहुत अच्छा खेले, शान मसूद बहुत अच्छा ज़रूर खेले, लेकिन उसका फुल क्रेडिट जो है वो मेरी नज़र में वो रिजवान की वजह से वो वो इनिंग इतनी अच्छी खेल पाए। शुरू में रिजवान ने थोड़ा चार्ज किया, लेकिन आप देखें कि फिर उसने शान को प्रोजेक्शन ज़्यादा आगे दे, उसको बड़े शॉट्स खेलने के लिए, इसलिए कि रिजवान का टिल the end होना बहुत ज़रूरी था। एक मेजर टोटल स्कोर बोर्ड पे लगा हुआ होना ज़रूरी था जब तक रिजवान ने वहाँ होना था। तो शान के बैट से, free flow of the bat से उनके एग्जीक्यूशन आप देखें कि वो जिस तरह जिस फॉर्म में खेल रहे थे, आउटस्टैंडिंग शॉट्स खेले, दोनों बहुत अच्छे खेले, लेकिन he was given the task of you know hit bigger shots, और एवरी now and then वो बड़े शॉट्स के लिए हट के भी खेल रहे थे, उठा के भी उन्होंने, लेकिन उसका उसका रीज़न मैं, मैं मैं ये समझ रहा हूँ कि जिस तरह उन्होंने जो देखिए खेलने का तरीका होता है, एक नीचे खेल रहे हैं, जिस तरह रिजवान कॉशियसली खेल रहे थे, जो बॉल थी उसको प्लेसमेंट करके मार रहे थे।
नहीं, उन्होंने दोनों तरफ शॉट्स खेले, उन्होंने ग्राउंडेड शॉट्स खेले सारे। बिल्कुल बिल्कुल, और उनके शॉट्स ने
शान के साथ ये नहीं था, वो बॉल को लाइन देख के वो मार रहे थे, वो बॉल कहीं भी जा सकती थी और उतर के भी खेलना शुरू किया।
उतर भी रहे थे, लेग स्टंप से नीचे भी उतरे वो दो दफ़ा।
उसका मतलब ये है कि वहाँ से गो हेड मिला हुआ है कैप्टन की तरफ से।
अच्छा भाई, अब जो है ना, अब मेरे पास फुटेज रेडी है। अब आपने Shoaib Mohammad साहब, आपने क्या कहा था पहले मैच के बाद दूसरे मैच के हवाले से, वो सुन लें पहले।
वो दिन का मैच था और मुल्तान की जो टीम थी बहुत अच्छा खेली, लेकिन बात यह है कि वो दिन का मैच था और उनकी जब लगनी शुरू हुई तो वो रिजवान और बहुत शान बहुत अच्छा खेले, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन अब ये शाम का मैच है और ये शाम के मैच में ये उसी पैटर्न पे खेलने के लिए जाएंगे, स्कोर करने के लिए, और चांसेस हैं कि उसमें विकेटें गिरेंगी और फिर इसी तरह जो टोटल है उस वजह से मेरा अंदाज़ा है कि शायद नीचे आ जाए और विकेटें लूज़ करने पे स्कोर इसी तरह इसी वजह से स्कोर इतना ज़्यादा नहीं हो पाता जो एक्सपेक्टेड। मैं ऐसा देख रहा हूँ कि ऐसा होगा शायद।
ये आपने पहले मैच से रिकॉर्ड किया या मैच के बाद किया, ये बता दें।
जी <laughs> बस इत, इत, इतना तो बेनिफिट ऑफ the doubt मुझे दें ज़रूर आप कि बिल्कुल ये पहले मैच के बाद असल में इसलिए ये मैंने कहा तो वो शाजिया साथ ही बैठी हुई थी तो मैं उसको सिर्फ कह रहा था, उन्होंने कहा नहीं नहीं ये अभी रिकॉर्ड करो, मैं मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ कि जो तुम कह रहे हो ऐसा तुम्हारा ये तुक्का है या कोई इसके अंदर वेटेज भी है, तो इस तरह ये फिर वो रिकॉर्ड हुआ।
ये माशाल्लाह माशाल्लाह, वेरी गुड।
वरना तो वो ये रीज़न था कि सब लोगों का एक अंदाज़ा था कि ये पैटर्न जो है 200 क्रॉस करेगा जिस तरह पहला मैच हुआ है, तो वो इस तरह से बात ये हुई कि ये ऐसी बात नहीं है।
चलें, अच्छी बात है, अच्छी बात है। Shoaib Mohammad साहब के यहाँ घर पे एक एहतमाम होता है, जब भी मैचेस होते हैं तो फैमिली दोस्त वगैरह सब देखते हैं। मैंने भी मैचेस देखे हैं इनके घर पे, तो बड़ा अच्छा एक माहौल है। अच्छा शोएब साहब, आप बताइए कि लाहौर कलंदर्स को क्या क्या करना होगा कि वापस आए और अच्छी परफॉर्मेंस दे। कल मुकाबला दोबारा है, कराची किंग्स से मुकाबला है कल इनका।
जी हाँ, लेकिन इनको एडिड एडवांटेज ये है कि इन्होंने एक बहुत बड़ा टोटल अमास किया, तो कॉन्फिडेंस इनकी टीम को होगा। वो दोनों टीमें बहुत अच्छा ज़रूर खेली थी, लेकिन वो थोड़ा सा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरीली ज़्यादा अच्छा खेल गए, ज़्यादा सीजन प्लेयर थे और फ़खर ने 35 बॉलों में 73 ऑड रन किए, 76, तो बहुत आउटस्टैंडिंग वो था।
हाँ, 76
तो कॉन्फिडेंस उनकी टीम के अंदर फ़खर और इस तरह ज़रूर होगा, लेकिन ये कि दूसरे जो बैट्समैन ने थोड़ा बहुत चिप इन किया है, एक ओवरऑल टीम की अच्छी परफॉर्मेंस है, एडिड एडवांटेज के साथ जाएंगे। दोनों टीमें मोर और लेस सेम पैटर्न की हैं और वीकनेस और स्ट्रेंथ सिमिलर हैं, तो लेकिन एडिड एडवांटेज जो है वो लाहौर की टीम को कल के मैच में होगा।
और कराची किंग्स के आमिर को आज देखा, बॉलिंग की उन्होंने प्रैक्टिस में, लेकिन वो स्लो भाग रहे थे, उनको साइड स्टैंड था।
हम्म Course Asif Ali, wonder boy from the T20 World Cup uh, in UAE, वो four sixes and all that.
हाँ, four six हाँ, इंडिया के खिलाफ।
So now it is about time that he should be, because he had already played seven, 27, 30 matches before that incredible innings what he played back in UAE. But all said and done, अब देखिए जो क्लास एक्ट प्लेयर होता है ना, उसकी पांच इनिंग्स में से साढ़े तीन चार इनिंग जो है वो आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस होनी चाहिए। वो शाइन, वो जो स्टार है वो it should shine the brightest. और uh, आसिफ के साथ ये होता रहा है कि एक दो इनिंग आए, फिर बीच में काफ़ी सारी फेलियर्स आए और फिर उसके बाद एक हीरोइक्स। ऐसा नहीं है ये अब उस तरह के जैसे रज़ाक थे, रज़ाक पाकिस्तान के लिए जब जाते थे तो उनकी performance every now and then Pakistan की तरफ से देखने में, may he be batting top the order और डाउन the order. और लेकिन of course he is a good player and I want to see him performing better than what he had done before. But uh, उसके अलावा हसन अली बड़ा एंथुजियास्टिक और uh, काफ़ी बबली किस्म के वो हैं, कैरेक्टर हैं, and he would want to you know be seen among the best at the top of the ladder. Shadab being the captain, leg spin, googly mixing up, batting के अंदर 40-50 रन की एबिलिटी रखते हैं, तो I am sure ये पहला मैच ज़रूर होगा, लेकिन अगर इनको ये मैच जीतने में आसानी होती है तो बहुत अच्छी बात है। Hales and Munro of course, तो they have got a very good side in other words.
Hales Hales good side in other word. Islamabad United अपना पहला मुकाबला करेगी कल पेशावर ज़ल्मी के खिलाफ। पहला मैच होगा दिन का और दूसरे मैच में कराची किंग्स लाहौर कलंदर्स के मद्दे मुकाबले होगी। हम आपके सामने फिर हाजिर होंगे एक मरतबा, हमें इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।